हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम प्रकाश के परावर्तन एवं अपवर्तन से संबंधित जितने भी इम्पोर्टेंट सवाल बन सकते हैं उन सभी सवालों को यहाँ पे देखेंगे। आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए ये सभी सवाल बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आपके सामने यह पहला सवाल है, प्रकाश की किरण गमन करती है। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर आप बताएं। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा सीधी मार्ग में। तो प्रकाश की किरण जो गमन करता है सीधी मार्ग में गमन करता है। फ्रेंड्स इस सवाल को आप इस प्रकार से याद रख सकते हैं कि जैसे सूर्य की किरणें क्या होती है, आपको पता होगा कि एक सीधी मार्ग में गमन करती है, ठीक है। तो इससे भी आप संबंधित करके आप याद रख सकते हैं कि जो प्रकाश की किरण होता है सीधी मार्ग में चलती है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है। तो फ्रेंड्स आपको बताना है कि जो प्रकाश का वेग होता है कहाँ पे न्यूनतम होगा। तो इसका आपके सामने ऑप्शन है जिसमें से इसका राइट आंसर सही होगा कांच। तो फ्रेंड्स प्रकाश का वेग जो न्यूनतम होता है कांच में होता है। तो फ्रेंड्स इसके साथ में आप एक और प्रश्न याद रखिएगा कि प्रकाश का वेग अधिकतम किस में होता है। फ्रेंड्स इसके साथ आप याद रखिएगा कि जो प्रकाश का वेग अधिकतम होता है वो होता है निर्वात में। और ये प्रश्न जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स कि प्रकाश का वेग अधिकतम कहाँ पे होता है, निर्वात में। और जो आपसे सवाल पूछा गया है कि प्रकाश का वेग न्यूनतम कहाँ पे होता है, तो ऑप्शन के अनुसार आपको हो जाएगा कांच में। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा होता है। फ्रेंड्स जो मोटर गाड़ी के चालक होता है उसके सामने कौन सा दर्पण लगा होता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तल दर्पण। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, इसको आप याद रखिएगा। ये प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। देखिए मोटर कार के हेडलाइट में किसका प्रयोग करते हैं। तो जो फ्रेंड्स मोटर कार होता है या कोई भी गाड़ी होता है उसके जो हेडलाइट ऐसे बना होता है सामने, तो उसमें कौन सा दर्पण प्रयोग करते हैं, तो उसमें आपका जो दर्पण प्रयोग किया जाता है अवतल दर्पण प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अवतल दर्पण। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। तो फ्रेंड्स देखिए जो समतल दर्पण होता है उसके द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है कैसा बनता है, तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा काल्पनिक। समतल द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है काल्पनिक बनता है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स। इसमें साथ में आपको फ्रेंड्स बताते रहेंगे कि इन सभी प्रश्नों में कौन सा प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो फ्रेंड्स ये जो प्रश्न है आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछा जा चुका है कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है। तो फ्रेंड्स लेंस की जो क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है, इसका राइट आंसर तो होगा ए, कि लेंस की क्षमता का मात्रक होता है डायोप्टर। ठीक है, ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि प्रकाश की किरणों का पथ दर्शाने वाले चित्रों को कहा जाता है। फ्रेंड्स देखिए यहाँ प्रकाश की किरणों का पथ को दर्शाने वाले चित्रों को क्या कहा जाता है, तो इसमें आपका सही जवाब होगा किरण आरेख। प्रकाश की किरण को पथ को दर्शाने वाले चित्रों को क्या कहा जाता है, किरण आरेख कहा जाता है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि टू डी क्षमता वाले लेंस का फोकस होता है। देखिए फ्रेंड्स ये फोकस है, ठीक है, यहाँ पे फोकस लिखा है, ठीक है, फोकस। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब बना बताना है आपको कि टू डी क्षमता वाले लेंस का फोकस होता है। डी मतलब यहाँ पे क्या होता है फ्रेंड्स कि डायोप्टर। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे एफ इक्वल टू फार्मूला होता है वन अपन डी होता है, ठीक है, यहाँ पे वन हो गया, डी का मान कितना दिया है दो। देखिए फ्रेंड्स जब भाग देंगे इसमें तो जीरो पॉइंट फाइव मीटर में आता है, ठीक है। यहाँ पे आप याद रखिएगा कि जो फोकस का मात्रक होता है जीरो पॉइंट फाइव मीटर, लेकिन ऑप्शन यहाँ पे सेंटीमीटर में दिया है। यहाँ पे क्या करेंगे जीरो पॉइंट फाइव में आप सौ से गुणा कर लेंगे जिससे सेंटीमीटर में बदल जाए, तो कितना होगा पाँच सौ होगा। एक अंक पे दशमलव तो एक अंक पे दशमलव लगा देंगे, कितना होगा पचास सेंटीमीटर। तो इसका सही जवाब होगा पचास सेंटीमीटर, ठीक है। तो चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि किस उत्तल लेंस का फोकस 50 सेंटीमीटर है, ठीक है, तो उसकी क्षमता आपको बताना है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्या बताना है, क्षमता बताना है। तो देखिए यहाँ पे आपका फार्मूला अभी बताएं कि F equal to one upon D, ठीक है। यहाँ से जब क्षमता को निकालना है तो डी को इधर कर दीजिए तो कितना हो जाएगा वन अपन एफ होगा। यहाँ पे वन एफ का मान कितना दिया है पचास। फ्रेंड्स देखिए ये जो दिया है सेंटीमीटर में दिया है, तो आपको मीटर में बताना है। तो देखिए इस सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए इसके ऊपर क्या करेंगे सौ ले लेंगे, ठीक है। देखिए पचास के हम पचास, पचास गुना के सौ, दो, यहाँ पे दो आ गया, ठीक है, यानी कि दो आया तो दो डायोप्टर आया, ठीक है, टू डी आया है। तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे ऑप्शन में देखेंगे माइनस टू डी दिया है और प्लस टू डी, इसमें से आंसर कौन सा होगा। तो फ्रेंड्स जो उत्तल लेंस होता है इसकी जो क्षमता होती है, उत्तल लेंस की जो क्षमता होती है प्लस होती है, ठीक है, और अवतल लेंस की क्षमता क्या होती है माइनस होती है। इसको याद रखिएगा, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स, इसको भी आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कर सकते हैं कि उत्तल लेंस की क्या होती है प्लस और इसका क्या होता है माइनस। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए इसकी क्या हो जाएगी प्लस टू डी होगा, तो इसका राइट आंसर डी होगा।
चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि प्रकाश की किरणों के समूह को कहा जाता है। प्रकाश की किरण के समूह को क्या कहेंगे फ्रेंड्स? तो किरण पुंज कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किरण पुंज। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल होगा कि उत्तल लेंस की क्षमता होती है, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है, वेरी वीवीआई प्रश्न है फ्रेंड्स, तो इसको आप याद रखिएगा कि उत्तल लेंस की क्षमता क्या होती है। देखिए फ्रेंड्स अभी बताएं, एक बार और बता देते हैं कि उत्तल लेंस की जो क्षमता होती है धनात्मक होती है, और जो अवतल लेंस होता है उसका क्या होता है, ऋणात्मक होता है। तो यहाँ पे पूछा उत्तल लेंस, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा धनात्मक। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि अवतल लेंस की क्षमता क्या होती है। तो फ्रेंड्स अभी बताएं कि अवतल लेंस की क्षमता क्या होगी, ऋणात्मक, तो इसका राइट आंसर ए होगा, अवतल लेंस की क्षमता ऋणात्मक होती है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न ये भी है फ्रेंड्स, ये भी एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है कि अवतल लेंस को क्या कहते हैं, उत्तल लेंस को क्या कहते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बता देते हैं कि जो अवतल लेंस होता है, ठीक है, अवतल लेंस, अवतल लेंस को हम क्या कहते हैं, अपसारी लेंस क्या कहते हैं, क्या कहते हैं अवतल लेंस को, अपसारी लेंस कहते हैं। उत्तल लेंस को तब क्या कहेंगे फ्रेंड्स, अभिसारी लेंस कहते हैं। तो यहाँ पे पूछा है कि उत्तल लेंस को क्या कहते हैं फ्रेंड्स, तो उत्तल लेंस को कहेंगे अभिसारी लेंस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अभिसारी लेंस। लेकिन यही प्रश्न पूछता कि अवतल लेंस को क्या कहते हैं, तो अवतल लेंस को कहते हैं अपसारी लेंस, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है, देखिए आपका सवाल भी आ गया कि अवतल लेंस को कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स अवतल लेंस को क्या कहते हैं, तो अपसारी लेंस कहते हैं। अभी आपको फ्रेंड्स बताए हैं कि अवतल लेंस को क्या कहते हैं, अपसारी लेंस कहते हैं। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है। देखिए फ्रेंड्स इसमें आपको, आपके लिए जो लिया गया है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल ही लिया गया है, जो आपके बोर्ड के एग्जाम में एक क्वेश्चन जो है कई बार रिपीट हो चुका है और कुछ मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन लिया गया है, ठीक है। देखिए आपके सामने अगला सवाल है कि निम्न में से, देखिए यहाँ पे क्या है फ्रेंड्स कि निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं होता है। देखिए इस शब्द को ख्याल रखिएगा, प्रयुक्त नहीं होता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे इसका राइट आंसर तो होगा आपका डी, यानी मिट्टी का प्रयोग लेंस बनाने में नहीं किया जाता है, जबकि इसके अलावा जैसे जल हो गया, कांच हो गया, प्लास्टिक, इसका प्रयोग लेंस बनाने में करते हैं। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि दर्पण से हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब किसके द्वारा बनता है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन है, इसमें पूछ रहा है कि वस्तु से, देखिए हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब किसमें बनता है, तो इसका राइट आंसर होगा उत्तल। उत्तल जो दर्पण होता है इससे वस्तु से छोटा प्रतिबिंब ही बनता है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है किस दर्पण से वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है? इसमें से बताना है कि किससे हमेशा जो होता है बड़ा प्रतिबिंब बनता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अवतल। अवतल दर्पण के द्वारा वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, ये पढ़े होंगे आप। देखिए प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम हैं, यहाँ बताना है कि जो प्रकाश का परावर्तन है उसके कितने नियम हैं। तो प्रकाश के परावर्तन के दो नियम है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है, देखिए जब प्रकाश की किरण हवा से कांच में प्रवेश करती है तो मुड़ जाती है। देखिए फ्रेंड, जैसे आप पढ़े होंगे कि यहाँ पे मान लीजिए वायु है और ये क्या है, जल मान लीजिए, सघन माध्यम मान लीजिए, जल मान लीजिए, ठीक है, सघन माध्यम, यहाँ पे अभिलंब। आपको पता होगा कि जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो अभिलंब की ओर झुक जाती है। किधर झुकती है? अभिलंब की ओर। ये अभिलंब इसकी ओर झुक जाती है। जब झुकती है तो क्या होती है? अभिलंब के निकट आती है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका? अभिलंब के निकट। इसका राइट आंसर बी होगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है, फोटोग्राफी कैमरा का अभिदृश्यक होता है। तो फोटोग्राफी कैमरा का अभिदृश्यक कैसा होता है फ्रेंड्स? वो होता है आपका उत्तल लेंस होता है। आपका अगला सवाल, आपका अगला सवाल जो है कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये भी सवाल है फ्रेंड्स। देखिए क्या है, साइड मिरर के रूप में प्रयुक्त होता है। जो साइड मिरर होता है उसमें कौन सा दर्पण प्रयुक्त होता है? तो उसमें कौन सा दर्पण प्रयुक्त होता है फ्रेंड्स? तो उसमें होता है आपका अवतल दर्पण। तो इसका राइट आंसर बी होगा। आपका अगला सवाल है, देखिए अगला सवाल तो बहुत ज़्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए है। क्या है कि एक अवतल दर्पण की फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर, उसकी वक्रता त्रिज्या। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे क्या है कि आर इक्वल टू, जिसको हम वक्रता त्रिज्या कहते हैं, आर इक्वल टू दो गुणे एफ होता है, ये संबंध होता है। इसको भी इस फार्मूले को डायरेक्ट याद रखिएगा, ये सवाल डायरेक्ट पूछ लेता है बोर्ड के एग्जाम में कि वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी में संबंध क्या होता है, आर इक्वल टू टू गुणे एफ होता है। अब यहाँ पे देखिए दो है, एफ का मान कितना दिया है दस, फोकस दूरी दस दिया है, तो गुणा करेंगे कितना हो जाएगा आपका बीस, यानी कि आपका आंसर क्या होगा बीस सेंटीमीटर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि निर्गत किरण एवं अभिलंब के बीच कोण को कहते हैं, यानी कि निर्गत किरण हुआ और अभिलंब के बीच कौन सा कोण बनता है उसे क्या कहते हैं, ये सामने ऑप्शन है, इसमें से बताइए फ्रेंड्स, इसको कहते हैं निर्गत किरण। आपका अगला सवाल, सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका उपयोग करते हैं? तो जो सरल सूक्ष्मदर्शी, सॉरी दोस्तों, जो सरल सूक्ष्मदर्शी होता है उसमें हम उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तल लेंस। आपका अगला सवाल है, किस लेंस के द्वारा सिर्फ काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है? किसके द्वारा काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा अवतल लेंस। आपका अगला सवाल, आपका अगला सवाल है जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ये सब पता होगा आपको, पढ़ रहे होंगे जरूर पता होगा कौन सा इंपॉर्टेंट है, तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। देखिए क्या है आपका कि परावर्तन के नियम से संबंधित है, यानी परावर्तन के नियम निर्धारित करता है। तो फ्रेंड्स ये ऑप्शन है, तो इसमें से राइट आंसर हो जाएगा बी, परावर्तन कोण आप अपवर्तन कोण के बराबर होता है, यानी परावर्तन कोण अपवर्तन कोण के बराबर होता है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है, लेंस में मुख्य फोकस की संख्या कितनी है? तो जो लेंस होता है उसमें मुख्य फोकस की संख्या जो होती है दो होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो। आपका अगला सवाल देखिए, दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण प्रयुक्त होता है? फ्रेंड्स जो नाई होते हैं वो दाढ़ी बनाते हैं तो उसमें कौन सा दर्पण प्रयोग करते हैं? तो उसमें जो दर्पण प्रयुक्त होता है अवतल दर्पण होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अवतल दर्पण। आपका अगला सवाल, किसी माध्यम के अपवर्तनांक का मान होता है, यानी फार्मूला बताना है। फ्रेंड्स देखिए ये भी आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट VVI कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है कि किसी माध्यम के अपवर्तनांक का मान होता है, तो किसी माध्यम के अपवर्तनांक का मान होता है sine I upon sine R, तो इसका राइट आंसर ए होगा। आपका अगला सवाल, अवतल लेंस का आवर्धन बराबर होता है। देखिए फ्रेंड्स आवर्धन को यम से दिखाते हैं, ठीक है, आवर्धन किससे दिखाते हैं? यम से, यम इक्वल टू होता है बी अपान यू, ठीक है, और इसका आवर्धन का कोई मात्रक नहीं होता, अर्थात मात्रक विहीन होता है। इसको भी साथ में याद रखिएगा कि अवतल लेंस का आवर्धन या आवर्धन का मात्रक क्या होता है, तो आवर्धन का मात्रक मात्रक विहीन होता है। तो इसका राइट आंसर डी होगा कि M equal to V upon U होता है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है, देखिए फ्रेंड्स अभी ये बताएँ आपको कि गोली दर्पण में फोकस एवं वक्रता त्रिज्या के बीच क्या संबंध होता है, तो आपको संबंध क्या बताएं कि वक्रता त्रिज्या आर बराबर होता है दो गुणे एफ, यही संबंध होता है। तो देखिए ये पहला वाला ऑप्शन है R equal to two F. आपका अगला सवाल, आपका अगला सवाल है कि किसी लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन का एसआई मात्रक, देखिए अभी आगे आवर्धन यम बराबर क्या बताएं, बी अपन यू बताएं, इसका कोई मात्रक नहीं होता है तो क्या हो जाएगा, मात्रक विहीन होगा। तो आवर्धन का एसआई मात्रक क्या होता है, मात्रक विहीन, तो इसका राइट आंसर डी होगा। आपका अगला सवाल देखिए ये तो फार्मूला आप याद रखिएगा, ठीक है, इस पर सवाल भी पूछता है और ऑब्जेक्टिव में भी डायरेक्ट पूछ देता फार्मूला। इनमें से कौन दर्पण का सूत्र है, तो दर्पण का सूत्र क्या होता है, one upon F equal to one upon U plus one upon V होता है, ठीक है, ये दर्पण का फार्मूला होता है, ये आपको पता होगा कि one upon F equal to one upon U plus one upon V दर्पण का फार्मूला होता है। तो इसमें से देख लीजिए ऑप्शन कौन सा सही है। देखिए ये one upon F one upon U, पहले ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए आपका अगला सवाल है, निर्वात में प्रकाश की चाल, देखिए यहाँ पे छाल लिखा है, छाल नहीं होगा चाल होगा, क्या होगा? चाल। तो निर्वात में प्रकाश की चाल क्या होता है? और देखिए फिर ऑप्शन है तीन गुणे एक सौ आठ नौ, एक सौ आठ नहीं है, ये है दस पे आठ है, यहाँ पे दस पे आठ है, यहाँ दस पे नौ है और यहाँ पे दस पे एक सौ दस है, ये है, ठीक है। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? तीन गुणे एक सौ आठ है, कौन सा? एक सौ आठ नौ के एक सौ दस पे आठ घात है। तो निर्वात में प्रकाश की चाल तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड होगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर लिख देते हैं कि इसका राइट आंसर ए है, लेकिन ये है कैसे? तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड। इसको डायरेक्ट आप याद रखिएगा। निर्वात में प्रकाश की चाल क्या होता है? तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड होता है। आपका अगला सवाल है, क्या सवाल है फ्रेंड्स, कि अवतल दर्पण के मुख्य फोकस पर रखे प्रतिबिंब की स्थिति होती है, यानी कैसा प्रतिबिंब बनेगा, उसकी स्थिति क्या होगी, तो इसके बारे में बताना है आपको। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आपको होमवर्क में दे देते हैं, इसका आंसर आप कमेंट करके बताएं कि इसका राइट आंसर क्या होगा, ठीक है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स इसी प्रकार का वीडियो प्राप्त करने के लिए यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक।